साइंस के अकॉर्डिंग महिलाओं का शरीर इस कदर बना होता है कि जब भी वो कंसीव कर लेती हैं तो कंसीव करने के बाद से ही उनके पीरियड्स आने बंद हो जाते हैं, बच्चेदानी का मुंह पूरी तरीके से बंद हो जाता है। लेकिन कई बार क्या होता है कि प्रेगनेंसी के दौरान ब्लीडिंग आने से महिला अचानक से घबरा जाती है और उस घबराहट की वजह से कई बार उसका मिसकैरेज भी हो जाता है। ख़ास तौर पे वो महिलाएं जिन्होंने सालों के बाद कंसीव किया है, बहुत मुश्किल से कंसीव किया है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel tanvi.com में। दोस्तों आज की वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं कि अगर प्रेगनेंसी के दौरान किसी महिला की ब्लीडिंग शुरू हो जाती है या फिर पीरियड्स की तरह ब्लीडिंग आ रही है तो उसके क्या कारण है और क्या इलाज है। आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक कर दें क्योंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाते हैं। लाइक करने के साथ साथ इसे ज़्यादा से ज़्यादा फेसबुक पर व्हाट्सएप पर शेयर भी करें ताकि और लोगों को भी जानकारी मिले, फ़ायदा मिले। तो चलिए शुरू करते हैं। जब महिला का ओवुलेशन होता है तो ओवुलेशन के दौरान उसकी ओवरी से एक अंडा तैयार होकर के बाहर ट्यूब में आता है। ट्यूब में आने के बाद वो 24 घंटे तक इंतज़ार करता है स्पर्म का, और अगर इस दौरान उसको स्पर्म मिल जाता है तो वो फर्टिलाइज़ हो जाता है। फर्टिलाइज़ होने के बाद से ही वो सेल्स में डिवाइड होना शुरू हो जाता है। उसके बाद पाँच से छः दिन लगते हैं उसको नीचे आने में, और नीचे आने के बाद वो बच्चेदानी की दीवार से चिपकता है, यानी कि इम्प्लांट हो जाता है। जब ये implantation होता है तो उस दौरान महिला को थोड़ी सी ब्लीडिंग होती है, यानी कि खून के थोड़े से धब्बे लगते हैं, स्पॉटिंग होती है, और ये जो ब्लीडिंग होती है हल्की गुलाबी या फिर डार्क ब्राउन कलर की होती है। कई बार महिलाएं इसको पीरियड समझ लेती हैं क्योंकि कुछ महिलाओं में ये जो स्पॉटिंग होती है कुछ घंटों तक ही होती है या फिर सिर्फ एक दिन होती है। कुछ महिलाओं में दो से तीन दिन और कुछ महिलाओं में तो पाँच से छः दिन तक भी ये स्पॉटिंग हो जाती है। इसलिए जिन महिलाओं को ज़्यादा स्पॉटिंग होती है, यानी कि कई दिन चलती है, तो वो इसको पीरियड समझ लेती हैं और पीरियड्स लाने वाली दवाई भी खा लेती हैं, जिस कारण से उनकी रुकी हुई प्रेगनेंसी ख़राब हो जाती है, ब्लीडिंग आनी शुरू हो जाती है, उनको तो पता ही नहीं चलता कि उनको प्रेगनेंसी रुकी भी थी। एक बार जब implantation पूरी तरीके से सक्सेसफुल हो जाता है, ब्लीडिंग बंद हो जाती है, उसके बाद उस महिला के पीरियड्स नहीं आते हैं और प्रेगनेंसी के सारे सिम्टम्स धीरे धीरे दिखने शुरू हो जाते हैं। जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि जब महिला सक्सेसफुली कंसीव कर लेती है तो उसके पीरियड्स आने बंद हो जाते हैं, लेकिन अगर महिला प्रेग्नेंट है और उसको ब्लीडिंग हो रही है तो इसके कुछ खास कारण होते हैं जो कि अब मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ। नंबर एक है लो एचसीजी यानी कि ह्यूमन कोरियोनिक गोनाडोट्रोपिन हार्मोन का कम बनना। जब implantation हो जाता है तो उसके बाद प्लेसेंटा यानी कि गर्भनाल ये हार्मोन बनाना शुरू कर देती है। उसके बाद यही एचसीजी हार्मोन ओवरी को सिग्नल देता है और ओवरी प्रोजेस्टेरोन हार्मोन को रिलीज़ करती है। प्रोजेस्टेरोन हार्मोन प्रेगनेंसी को पूरे नौ महीने तक सेफ रखता है और उसको ग्रो होने में मदद करता है। वहीं अगर किसी महिला के शरीर में एचसीजी हार्मोन कम मात्रा में बने तो प्रोजेस्टेरोन कम रिलीज़ होता है और उसकी प्रेगनेंसी ख़राब होने के ज़्यादा चांसेस रहते हैं। ऐसे में कई बार महिला की ब्लीडिंग भी शुरू हो जाती है। तो अगर किसी महिला के साथ ऐसा हो रहा है कि प्रेगनेंसी के शुरुआती दिनों में अचानक से महिला को ब्लीडिंग शुरू हो जाती है और ब्लीडिंग बंद ना हो तो महिला को तुरंत डॉक्टर से मिलना चाहिए।
ऐसी कंडीशन में डॉक्टर महिला को एचसीजी के इंजेक्शन देते हैं या फिर प्रोजेस्टेरोन की टैबलेट्स भी प्रेस्क्राइब करते हैं। नंबर दो है सर्विक्स इंजरी। कई बार प्रेगनेंसी के दौरान रिलेशन रखने से भी ऐसा हो जाता है और बच्चेदानी में चोट लगने के कारण ब्लीडिंग हो जाती है। ऐसा होने पर तुरंत डॉक्टर से कांटेक्ट करना चाहिए और रिलेशन रखने से बचना चाहिए। नंबर तीन है वजाइनल इन्फेक्शन। कई बार महिलाओं को प्रेगनेंसी के दौरान वजाइना में इन्फेक्शन हो जाता है, जिस कारण से भी उनको ब्लीडिंग हो जाती है। लेकिन ये जो वजाइनल इन्फेक्शन की ब्लीडिंग होती है, इसमें म्यूकस मिक्स होकर के आता है, इसलिए इसका कलर हल्का गुलाबी हो सकता है। नंबर चार है हैवी लिफ्टिंग, यानी कि भारी वज़न उठाना। कई बार प्रेगनेंसी के दौरान महिलाएं कोई भारी चीज़ उठा लेती हैं तो इससे भी उनकी ब्लीडिंग हो जाती है। ऐसा अगर हो जाए तो तुरंत डॉक्टर से कांटेक्ट करें और प्रेगनेंसी के दौरान भारी वज़न उठाने से बचना चाहिए। नंबर पाँच है मिसकैरेज। कई बार किसी अंदरूनी कारण से प्रेगनेंसी ख़राब हो जाती है और मिसकैरेज हो जाता है और ऐसी कंडीशन में भी अचानक से ब्लीडिंग आनी शुरू हो जाती है। नंबर छः है प्री मेच्योर डिलीवरी, यानी कि समय से पूर्व डिलीवरी होना। अगर प्रेगनेंसी की आखिरी तिमाही में अचानक से ब्लीडिंग शुरू हो जाए तो जल्द से जल्द डॉक्टर से कांटेक्ट करना चाहिए। हो सकता है कि यह डिलीवरी के संकेत हो। इसके अलावा यूट्यूब पे आजकल एक फिंगर टेस्ट बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो रहा है और इसमें बताया जाता है कि महिलाएं फिंगर से अपनी प्रेगनेंसी को टेस्ट कर सकती हैं। इससे होता यह है कि महिलाएं उसको देखने के बाद अपने फिंगर से अपना प्रेगनेंसी टेस्ट करती हैं और उससे उनकी ब्लीडिंग शुरू हो जाती है और कई बार रुकी हुई प्रेगनेंसी भी ख़राब हो जाती है। इसलिए यहाँ पे आपको एक चीज़ें बताना चाहता हूँ कि आप कभी भी खुद से फिंगर टेस्ट ना करें, ये काम डॉक्टर का है और डॉक्टर को ही करने दें। तो आज के वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक कर दें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कोई जानकारी चाहते हैं तो कमेंट करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।